हाँ पापा इशा कितनी देर कर दी दस बज रहे हैं मौसम भी खराब हो रहा है पापा वो एक ब्राइडल मेकप का आ गया था इसलिए लेट हो गया अभी बस निकली रही हो मैं हाँ ठीक है हाँ ठीक है हाँ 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 ऻ Columbus žाँ धिर अचीछ हो का यार को एचिको को मत nine है मिझ्य को को को.. कि अचिको को को यार समक्ता कि इा मत फिल वüstूork dar जा खिल भी पिलोडोडोडोडों जब हर जखम का मरहम होता है दिल पर लगी ठेश का भी समाधान हो सकता है अगर किसी घाव को बिना मरहम ऐसे ही छोड़ दिया जाए तो वो घाव नासूर बन जाता है और अगर वो घाव रूपर है तो पीडा का स्तर हद से जादा बढ़ जाता है समझदारी कहती है कि किसी भी चोट को चाहे वो शरीर पर लगी हो या फिर दिल और दिमाग में बस गई हो उसे नासूर बन कर घर मत करने दो बोला ये प्रशाद बाट दो सम्में उधर भी देना अगर जी अब तो आप रेटार्मेंट टेंग लो अरजुन ने तो आपका सब काम संभल लिया है हाँ बात सही है सारा काम अरजुन ही देख रहा है अंकल मैं बस पापा के काम में हाथ बटा रहा हूँ सीक रहा हूँ सारा काम तो अभी भी ये ही करते श्मा बस खाना लगाई रही हूं खाकर जाना खुद कब तक ऐसे ही काम करती रहेगी बहु लेया काम में हाथ बट जाएगा हाँ हाँ अब अरजुन की शादी करवाई दो कब तक ये सुबोद की चक्कर में ऐसे सुबोद ये कोई वक्ते आने का हाँ तुम्हे बताया था पूजा सुबह आड़ बजे से एक बज रहें रहने दी जनाम अरे क्या एने दीजियो सुबोद जा अंदर जोर हाथ मूँ दोले मैं प्रशाद लेकर आप क्या मा तुमको मैंने कितने मार बोला ये भगवान और पूजा के डोंग में मुझे मत शामिल किया करो तुमको समझ में नहीं आता क्या सुबोद ये कोई तरीका है मा से बात करने का यही तरीका है तुम दोनों से बात करने का क्योंकि और कोई तरीका तुम दोनों को समझ में नहीं आता तुमें पापा सुबोद भाई संभालो अपने आपको अंदर सलके बात करते हैं आ आ गया मेरे माबाप का लाड़ला अरे आ रही हूं भाई, क्यों इतनी घंटी मार रहे हूं? तुम, अभी फूजा खतम होगी क्या? जब से आयो परेशान लग रहे हूं कर पे कुछ हुआ है क्या? नहीं कुछ नहीं तुमने हमारे बारे में घर पे बात की? अर्जुन हमें कभी ना कभी तो घर पे बताना पड़ेगा ना कि हम शादी कर चुके हैं बता दूँगा यार पहले सुबोद भाई के हरकतों से फुरसत तो मिले सबको सुब भाई फिर भी कराये थे? सारे महमानों के सामने ही शुरू हो गया होश में ही नहीं होँगे पूरे होश में थेयार अगर मेरा मुग खुल गया ना तो यह नाटक धरा का धरा रह जाएगा छोड़ो अब किसी और चीज़ के बारे में बात करते हैं प्लीज किस बारे में बात करने हैं तुम्हें? तिशा सकसे ना आपके नाम का लेटर आपके व्ट कर दो कि जा रहे हो अब तक तो सुबोध भाई का नशा भी उतर गया होगा पतानी क्या हो रहोगा कर दो पापा वो एक ब्राइडल मेकप का आ गया था इसलिए लेट हो गया अभी बस निकली रही हो है हाँ ठीक है पापा बोलो का पहुंचे बस पापा आ रहा हूं मैं वीस पच्छेस मिरिट में पहुंच जाओं अचा बाब मैं अभी फोन डखता हूं मैं अभी डाइव कर रहा हालो पापा को ने प्रेफ कुफ कर दो कर दो कर दो प्रत्रीम, प्रत्रीम ख़ी गाद। आनीमे विक्तिम का नाम अर्जुन लामभा है, उमर अठाइज साल, इसकी कार से इसका वोलेट मिला है, यहीं विलासमेगर का रहने वाला है, बंगलो नंबर चौटी, पैमली कुन फर्म किया? आसर कर गिया, कार के ओपर एक्षेल्स मिले है, इसने कार पे जानमुद्कर अंडे पहक कौन है, बेफकूफ, तर पर पत्थर से वार किया गए, और गला काड़ा गए, मारने वाला नहीं चाहता था कि इसके बचने को चांसे है, बोडी को देखके लगता नहीं है, फि चोरी का एंगल हो से, आसर, इसके वॉलेट में ही पैसे है, इसका मूबल फन मिला? नहीं सर, यह प्लान मडर लग रहा है, शायद को परणी दुष्मन नहीं हो सकती है, इसा, इसा बेटा, उट जा नो बच गे है, क्या हो बेटा, नेंद नहीं होगा, क्या हुआ पापा, सोगी थी मैं तो, बेटा, बहुत थकियों ही लग लग रहे हो तुम, चलो बाहर आर आजो, मिन सब्सक्राइब, क्रेडिट कार्ड कंपनी वालो का होगा, आप चलिए और मैं अबस अभी आए, अर्जुन, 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 आपको कुछ समझ में आ रहा है, हमारा बेटा मारा गया है, जिसने भी मेरे अर्जुन को मारा है, मैं उसे जिन्दा नहीं चोड़ूँगा, क्लेशी, शान्त हो जाईए, इस वक्त आपर क्या गुजर बाहुए, अर्जुन के कातिल तक जल से जल पहुंचने के लिए, हमें आपकी मदद की जरूरत है, अर्जुन काल रात कहां गया था, वो तेर रात तक अपने अपने दोस्तों के साथ, मेरी करीब ग्यारा बजे उससे बात हुए, वो बोला, पापा, वीस-पचीज मिनिट में घर आ र अर्जुन के किसी से कोई दुश्मनी, हाल फिलाल में उसका किसी से कोई जगड़ा हुआ हूँ, अर्जुन जगड़ा करने वाला लड़का था ही नहीं, वो सबके साथ अच्छे से बात करता था, काम क्या करता था था, दिल्ली में हमारी एक प्रिंटिंग प्रेस है, प्रिंटिंग प्रेस का भी काम समालने लगा था, अकले जी जान सकता हूँ आपके घर में और कौन कौन है, मेरी पत्नी, बड़ा बेटा सुबोद, वो कहा है, वो नहीं है, सुबोद कल, कल शाम कोई कुछ काम से गुजरात चला गया, उससे बात हुई है, कुछ देर में आ ऐसा कोई ने था, जो आपके बेटे की जान लेना चाहता था, या उससे नफरत करता था, जान लेना तो नहीं बता, पर, वो निलिमा, निलिमा कौन, अर्जुन की पत्नी, चार साल पहले दोनों का डिवोस हुआ है, तो आपको ये क्यों लगता है, कि निलिमा अर्जुन को नुकसान पहुचाना चाहेगी, वो भी चार साल बाद, उन दोनों के बीच में कुछ हुआ था, अभी हाल फिल हाल, बढ़ा तो कुछ नहीं हुआ था, और मुझे नहीं लगता के निलिमा अर्जुन की जान लेना चाहेगी, पर, पिछले कई महनों से उन दोनों में बहुत जगडे होते थे, जगडे किस मात को लेकर होते थे, अर्जुन और निलिमा के बेटे कुणाल की कस्टडी को लेकर, हलो पापा, कुणाल बठाय मैं आपको फोन करता हूँ पापा, निलिमा और अर्जुन की शादी साथ साल पहले हुई, दोजार बारा में, राउमेरिस थी दो साल बाद कुणाल पेदा हुआ, फिर उसके बाद उनके भी जगडे होने लगे, चार साल पहले, निलिमा कुणाल को लेकर खर चोड़ कर चली गए, निलिमा, निलिमा तुम क्या करे, तुम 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 एसे नहीं जा सकते हो निलिमा, जा सकती नहीं जा रही हूँ और क कुनाल को भी साथ लेके जा रहे हो एसे मत कर बेटा तो इस घर की बहु है अर्जुन की पत्मी है लोग क्या कहेंगे मुझे लोग की कोई परवानी है जिसको जो बोलना है वो बोले लेकिन अब इस घर में मेरा दम घुटा मैं नहीं रह सकती निलिमा बात सुनो अर्जुन के साथ अलग रहना चाहती थी उसे लगता था कि हम उसकी जिंदगी में ज्यादा दखल अंदाजी कर रहे थे लेकिन हमारा अर्जुन इस बात के लिए तैयार नहीं था और फिर एक दिन निलिमा कुनाल को लेकर खर छोड़ कर चली थे वह हमारे बेटे को हमसे अलग नहीं कर सकी और बोते को छीन ले गई spricht को जिन और ओनुको अजित प्यार करता था इसलिए उसकी कस्टडी के लिए आधालत में केस भी फाईल किया है यह कास्टडी का क्थि का कप किया था नहीं हाल फिलाल में कुछ छे महीं ने पहले पर लिल्ली माँड़ा? चीव आप से कुछ बात करने हैं ऐसा कैसे हो सकता है? अर्जुन? मुझे तो यकीन ही नहीं रहा कि अर्जुन उसके पाप अम्मी तो ठीक है न? आपको वाके में अर्जुन की इतनी फिकर है कि हमारे सामने नाटक कर रही है क्योंकि आशा और अखेले श्लांबा जी ने तो कहा है कि आप उन्हें इतना नापसंद करती थी कि आपने अर्जुन को डिवोस्ट दे दिया? लेकिन इसलिए नहीं क्योंकि मैं उसके पाप अम्मी के साथ अर्जस नहीं कर पा रही थी बस बहुत हो गया हर बार तुमारा इन नाटक देखे न मैं मैं से सहा नहीं जाता अभी निलिमा मम्मी पापा को क्यों बीच में घसीट दे है अरजुन क्या बात है मैं आपको बताती हूँ बताती क्या इन फ्रेंक दिखाती हूँ यह देखे घर में बीवी है बच्चा है उसके बावजुद भी आपका इलाडला बेटा बहार मूमाने से बाज नहीं आता और यह पहली बार ऐसा नहीं हुआ पहले भी कई बार मैंने इसके फोन पे घड़िया नडगों के मेसेजिस देखे अब ना मुझसे बरदाश्ट नहीं होता मैं और सहन नहीं कर सती बस मैं चुप नहीं बैठूंगी बस कैसे बाते कर रहे हो तुम बहू ठीक है गल्ती हो गई उससे पर देखो भू घर की बात अगर घर में रहे न तो ही अच्छा होता है ममी आप यह कैसी बाते कर रहे है आपका यह बेटा मुझे धोका दे रहा है देखो निल्लमा तुम इस घर की बहू हो उसके चलते तुम्हारा फर्ज बनता है इस घर की इस परिवार की गरिमा को बनाए रखना अर्जुन जो भी करता हो जहां भी जाता हो टोटकर तो तुम्हारे पास ही आता है न मुझे नहीं पता था कि इस घर में रहने वाले लोगों की सोच इतनी घटिया है अब तो मैं इस घर में एक मिनट भी नी रहूँगे बहुत लिहास का लिया मैंने एक मिनट भी नी रहूँगे मैं यहाँ पर मेरी और अर्जुन की लव मेरेज होई थी पर मुझे नहीं बता था कि अर्जुन ऐसा निकलेगा जब अरजुन ने कुनाल की गस्टिडी लेने के लिए केस किया, तो आपको तो बहुत गुस्सा आया हूँ? हाँ आया था गुस्सा, इतने साल से मैं अपने बेटे कुनाल को संभाल रही हूँ, माँ और बाप दोनों का प्यार मैं दे रहे, फिर अचानक तीन साल के बाद उसे अपने बेटे पे इतना प्यार कैसे आ गया, पहले तो नहीं आया था उसे, पहले तो वो कभी कबारी मिलने आया था, आनी सकता हूँ क्या, मैं कुनाल को लेकर जा रहा हूँ, आज रात को वापस ले आऊँ, हमारा भी हाग बनता है उस पर, उसके बाद जब भी अरजुन कुनाल को अपने घर लेके जाता, तब रात में देर हो गई, ये बहाना करके कुनाल को वहीं रोक लेता था, अरजुन कुनाल के लिए गिफ्ट्स लाने लगा, कुनाल बच्चा है, दीरे दीरे कुनाल को इन सब चीजों की आदत होने लगी, और उसकी जिद बढ़ती ही चली गई, फिर अचानक 6 महीने पहले अरजुन ने कस्टडी का केस कर दिया, आप बताओ मुझे गुसा नहीं और उसने मुझे धमकी भी दी, कि वो पैसो के दम पे ये केस भी जीच जाएगा, और मैं नहीं चाहती थी कि मेरा बेटा ऐसे घर में पले बड़े, जिनकी सोच इतनी घटिया है, और आप ने अपने बेटे को खोने के डर से, अरजुन को मरवा दिया, यह आप क्या पक्व कि अरजुन पैसा खिलाव इलाके ये केस जीच जाता, आप ना जबरदस्ती मुझे इस केस में खसीट रहे, मैंने कुछ नहीं किया, उसके घर वालों ने आपको मेरे पिछे लगाने से पहले अपने घर में नहीं देखा, उन दोनों भाईयों की आश तक नहीं बनी, सुब हलो, लिस्टन अभी ना पुलीस घर पर आई थी, तुम ऐसा करो, सब कुछ बंद कर दो, और कुछ टाइम के लिए शेहर से गायब हो जाओ, ठीक है, चलो मैं रखती हूँ, बाद में फोन करती हूँ, हाँ, बाई पुरूर, यहिई अरजुन के माब तो उसको शरवन कमार बता रहे थी, लेगिन उसकी एक्स ये ओफेर्ज की डिटेल्स दे रहे थी, बता रहे थी, लंबा फैमली में काफ़ी डेंचन थी, दोनों भाईयों में. ऐसने उसे पता करो, यह दोनों बाईयों वाली बात में कि ये भी पता करो, ये बड़ा भाई सुबोद, वो कुझ्रा से लोटा जै नहीं, वो के सर? पता नहीं सर, पर पिछले एक साल में जब से अर्जुन ने काम सम्हाला था, उसका बड़ा भाई सुबोद उससे बहुत चिड़ने लगा था भाई, छोड़ो मुझे, मुझे तुमसे कोई बात नहीं है, तुम जो, अपने ममी पापा के पास जाओ, वैसे भी उनको तुमारे अलोगा कोई दिखता नहीं भाई, भाई, छोड़ो, बात लोना भाई तो का सुबोद अपने भाई की तरक किसे चलता था? ता नहीं पर लगता तो ऐसे ही था और अरजुन की एक्स वाईफ, निलिमा? वो लड़की तो बिलकुल गलत थी, बहुत ही शक्की मिजास की थी, निलिमा को अपने साससुसुर के साथ रहना भी नहीं था मिचार अरजुन कब तक ये सब बर्दास्त करता? उमेश भाई, अगर अरजुन नहीं होता तो मैं आपको इती रात को फोन करती क्या? मुझे कैसे भी करके अपना पार्लर बेचना है बस मुझे पता है कि इस वक्त उसका दाम कम मिलेगा लेकिन जो भी मिलेगा मुझे चलेगा आप प्लीज मुझे जल से जल बताइए हाँ पापा? बेटा तो अपना पार्लर बेच रही है क्यों? एकदम से क्या हुआ? एकदम से नहीं पापा वो मैं काफी टाइम से सोच रही थी दरसल ना उस एरिया में पार्लर अच्छा चल नहीं रहा है तो मैंने सोचा कि वहां से बेच कर किसी और एरिया में खोल लेती हूँ हाँ पनो बताया नहीं तो ने अभी तो बस उमेश भाई से बात हुए ना मैं आपको बताने ही वाली थी बेड़ा तुम परेशान दिख रही हो पापा ऐसा कुछ नहीं है मैं बिलकुल परेशान नहीं हूँ एकदम ठीक हो आप परेशान मत हुए सर अर्जुन की पोस्टम रिपोर्ट आ गई है इसके मुताबिक अर्जुन के सर पर तीन से चार बार वार किये और उसके बाद उसको अगला काटते है कुमार कोई तो है जो अर्जुन से नफरक करते है इतनी ज्यादा नफरक कि वो चाहता ही नहीं था कि अर्जुन जंदा बचे सुबोद का है पता दी है अचा कल से उसका फोन मिला रहा हूँ पुलीस को तो जूट बोल दिया और अभी तो कुसका कुछ पता नहीं चला परे सुबोद कहां थे तुम कितने फोन, कितने मेसेज़स किये कुछ खबर है तुम्हे सुबोद अर्जुन किसी ने अर्जुन पता चला तुम पीकर अब तो हुश में आ जाओ बेठा इस तरह पी पीकर अपनी चांद देदोगे चला अर्जुन के मरने का कुछ तो फैदा हुआ अब आप लोग मेरी परवा तो कर रहे हैं तुम दोनों मेरे लिए हमेशा बरावर रहे हो लेकिन पता नहीं तुम अर्जुन से यतिनी नफरत क्यों करते हो कि उसके मरने के पाद भी तुम्हें दुख नहीं हो रहा कि अर्जुन के साथ कोई जग्रा तो नहीं हो आना साब वो पुलिस आई है सुबोद लामबा हम तुम्हारा इंदार कर रहे थे तुम हमसे मिलने आये नहीं तुमने सोच आ हमें तुम्हें लेने आजाए सुबोद तुम्हारे पापा काकहना है कि तुम बिजनस के सिलसले में दो देने क्ले गुजरात क Sebो अब जब मेरे पापा ने आपको सब कुछ बताई दिया है तो फिर आप मुझ से क्यों पूछ रहे और कुछ पूछना आपको हमने सुना कि अर्जुन और तुम्हारे बीच जमती नहीं थी मेरी किसी के साथ नहीं जमती ना मा से ना पापा से और ना ही मेरे भाई अर्जुन से लोगों का कहना है कि तुम अर्जुन से नफरत करते थे क्योंकि अर्जन बिजनस में तुमसे ज्यादा सक्सेसफुल था क्या बक्वास कर रहे आप बक्वास पुलिस वाले नहीं करते बलके जब बक्वास करता है ना उससे सीधी बात निकलवाते तुम अर्जन से नफरत करते थे क्योंकि बिजनस में तुमसे कहीं ज्यादा सक्सेस्फुल था तुम्हारे पाप भी तुमसे ज्यादा अर्जुन पर ट्रस्ट करते थे तुम्हें जलन तो होती होगी बड़े भाई तुम और सारा बिजनस संबालता था अर्जुन इसलिए तुमने अर्जुन को रास्त आटा दी क्योंकि अर्जुन के जाने के बाद सब कुछ तुमार माबाप का प्यार, बिजनस, सब कुछ कहानी अच्छी बना लेते हो आप लोग पुलिस वाले जो हो कहानी बनाना, जोटे दावों को सच में बदलना आप लोगों का काम ही है, पर सर आप मुझे नहीं फसा पाओगे अगर मैं ये कह भी दूँ, कि मैं अर्जुन से नफरत करता था तो भी नहीं सर आपको मेरे पापा के हैसियत का अंदाज आने वो किसी को भी खरीच सकते हैं इसलिए वो मुझे जेल नहीं जाने देगे इसलिए आपका और मेरा वक्त जाय करना बंद कीजे और जाके उस किलर को ढूड़िए जिसने अर्जुन का खोन किया है अब मैं जाओ, लेकन याद रखना अर्जुन के मार्डर से अगर तुम्हारा कुछ भी लेना देना हुआ तो तुम्हारी ये सारी गलत फेहिमिया एक सेकंड में दूर हो जाएगा जिशा ये पार्लर मैंने तुम्हें दिलवाया था जानता हूँ कितनी खुशती तुम फिर क्यों इतने हडबड़ी में इतने कम पैसों में इसे बेच रही हो दरिसल मैं और पापा गुरुगराम से शिफ्ट हो रहे हैं बस इसी लिए और कोई बात नहीं है थैंक यू सर, हमने पता किया अर्जुन का मटर जिस रोड पर हुआ था वो बैक रोड है, जंगल के पास वहां असपास कोई CCTV गैमरा नहीं है मतलब अर्जुन के कातिल ने सोच समझ के ऐसी जगा चुनी यहां उसके पकड़े जने का कोई चांस नहीं रइट सर, सर, ही अर्जुन के कॉल रिकॉर्ड्स और लोकेशन रिकॉर्ड्स है अर्जुन को आखरी कॉल, नेलिमा का आया था हलो पापा कुनाल बठाया, मैं आपको फोन करता हूँ वापे नेलिमा, उसकी एक्स होई? हाँ सर, जब उससे पूछा तो उसने बताया की उनके बेटे कुनाल को अर्जुन से बात करनी थी, इसली कॉल किया था इस नेलिमा के कॉल रिकॉर्ट्स निकलो, स्वालाओं की खटास थी, हो सकता जहर में तबदील हो गई अर्जुन के कॉल रिकॉर्ट्स में पता चला है कि ये किसी पल्लवी गुपता के साथ रेगुलर टच में था अर्जुन का मर्डर हुआ, यानि 12 जुलाई को उस दिन भी इन दोनों की बात हुए थी, शाम तीन बज़े से पांच बज़े तक अर्जुन का सेलफोल लोकेशन पल्लवी के घर का एरिया ही था ये पल्लवी यहाँ गुरु ग्राम में सेक्टर 36 में रहती है, नियती अपाट्मेंट्स में, पल्लवी गुपता, अब ये पल्लवी गुपता काओ नहीं तो, आर्जुन के घर वालनों ते इसके बार में कुछ नहीं बता तो पल्लवी का फोन ट्राई किया था, लेकिन पल्लवी गुपता ये रहती है, हाँ सर, कुछ बता सकती है, वो कहा गई है, नहीं सर, मुझे नहीं पता, कभी इसे देखा है, पल्लवी के घर आते जाते है, ये तो अर्जुन है, पल्लवी का पती, ये तो ये ही रहता है, पती, अर्जुन का तीन रात पहले मर्डर हो गया, अवे पल्लवी से बात करें, क्या, अर्जुन का मर्डर, आप पल्लवी और अर्जुन को कब से जानते हैं, पिछले पांच माहिनों से, जब से ये दोनों यहाँ इस सोसाइटी में शिफ्ट हुए थे, और आखरी बार आ ऐसे में ताका जाकी नहीं करती, लेकिन उस दिन काफी लंबी लड़ाई हुई थी दोनों के बीच में, और अर्जुन काफी गुसे में निकला था घर से, अरे यार, कहां की बात कहां लेके जारी हो यार, मैं घर जा रहा हूँ, अपना धिमाग शान कर लेना तब बात करें अर्जुन रुको, मेरे पास तुम्हारे ये बेकार की बातों के लेना टाइम लिए, एक तुम्हां अल्ड़री परिशान हूँ, और उपर से तुम्हारे ये बेतु के सवाल है, सच-सच पताओ, तुम मेरे पीट पीचे क्या क्या कर रहे हो, बस यार, तुम्हें जो समझन अर्जुन का मर्डर हो गया, ये सुनकर अजीब लग रहा है सर, आरवफिन लेतो बक़ मैं बार्दी जो समय आवे मिने है समनी आवरे जैलिए लेने की बसक्रों का मिनें है. च्जुन!.. कि तुम को नो मैं पल्लवी मैं अर्जुन की पत्नी हुए ये लड़की चूड बोल रही है अर्जुन ने कभी इसके बार में हमें कुछ नहीं बताया ये जबरदस्ती मेरे अर्जुन का नाम खराब करने की कोशिश कर रही है मेरा अर्जुन हमें बिना बताय कभी शादी नहीं कर सकते सर मैं सच बोल रही हूं अर्जुन और मेरी शादी हुई है पांच महिने पहले तीन फरवरी 2019 को तुम हमारे बेटे की मौत का फाइदा उठा रही हो अर्जुन की पत्नी होने के नाम पर उसकी प्रोपर्टी पर हग जमाने के लिए शादी की जूटी कहानी बना रही है ऐसा कुछ नहीं है सर अर्जुन और में प्यार करते थे एक दूसरे से इसलिए हमने शादी की और पूजा वाले दिन अर्जुन आपको सब कुछ बताने ही वाला था हमारे रिष्टे के पारे में पर सुबोध भाई की बात की वज़े से कुछ नहीं कह पाया बलुई हम तुम्हें कॉंटेक्ट करने के कोशिश कर रहे था तुमारा फ़न बंद के हो था सर मेरा अर्जुन के साथ जगडा हुआ था हाई बेवी आम मिस्सिंग यू तुम घर से कब निकल रहे हो हलो कॉन बोल रहा है कहीं जा रहे हो हाँ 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 घर जा रहो अब तक तो सुबोध भाई का नशा भी उतर गया होगा अधानी क्या रहोगा कर दो सच सच क्यों नहीं कहते कि किसी किरन से मिलने जा रहे हो क्या बखवास कर रही हो यह बखवास मैं नहीं बखवास तुम कर रहे हो अभी तुम्हारी किरन का फोन आया था बोल रही थी मिस कर रही है तुम्हें और पूछ रही थी घर से कब निकल रहे हो मेरी आवास सुनते ही तुम्हें फोन काट दिया किरन किरन मेरी दोस्त है दोस् रहां शांत करो हम बाद में बाद रहे हorters हैं सर उसके जाने के बाद मैने उसके फोन का वेट किया और जब कुछ नहीं आया तो मैंने इर्रटेट पॉल बंद कर दिया आज सुबर जम मैने फो ön आन moisturizing घॉत तो मेरी फ्रेंड का condolence मेंसज ऐा था स generator 12 जुलाई तौपहर के बाद तुमारी अर्जन से कौई बात नहीं? माई सर, कोई बात नहीं तो भलवी तुम छोट बह लूँ हूँ भलवी यह है तुमारे अर्जन के फॉन के कॉल्स और लुकेशन रिकॉर्ड्स इसके मताविक 12 जुलाई क sı रद को अर्जुन के मुड़र से ठीक पहले तुम दोनों की लोकेशन एक ही थी मंसूर मार्केट, सेक्टर 59 बारी बिलकु सीधी है तुम्हें लग रहा था कि अर्जुन तुम्हें धोका दे रहे तुम और अर्जुन मिले, तुम दोनों में बात हुई बात जगडे में बढ़ दी, तुम्हें गुसा आया, तुम्हें गुस्टे में अर्जुन को मार दी नहीं सर, मैंने अर्जुन को नहीं मारा सर मुझे शख था कि अर्जुन मुझसे जूट बोल रहा है मैं सिर्फ के रन को अपनी आखों से देखना चाती थी सर बस अल्वी, अर्जन के call records में 12 जुलाई या उसके पहले और उसके बाद, कभी किसी किरन ने फोन नहीं किया, यहां तक इसके call details में भी, वो ही किरन नहीं है और सर, ऐसा कैसे हो सकता है, सर मैंने खुद किरन का फोन उठाया था, सर मैं मालती हूँ कि मैं मनसूर मार्केट गई थी, जब किरन का फोन आया था, तो उसने एक और बात बोली हाई बेबी, I'm missing you, मैं घर से अराउंड साथ बचे होटल शाइनिंग मून पहुच जाओंगी, तुम घर से गब निकल रहे हो, हलो कौन बोल रहा है, जब मैंने अरजुन से इस बार में पूछा थो उसने साफ साफ मना कर दिया, लिकिन मैंने उसे नहीं बताया कि होटल शा अरण मेली, अराम सा, इस बात पर लड़ रहे हैं, तुम क्यों आई हो इदर, हाँ, नहीं सर, मुझे वह आरजुन के साथ को इकरन नहीं मेली, वो सुबोध भाई के साथ थे, उनों किसी बात पर लड रहे हैं, और आप लोग ने तो कहा था कि सुबोध उसी शाम को गुज गुजरात निकल गए था, ये लड़की जूट बोल रही है, सर, सुबोध गुजरात में ही था, मैं सच कह रहा हूँ, मैंने अपसे कभी नहीं कहा कि मैं गुरुगरा में नहीं था, मेरे पापा ने आपसे जूट बोला, आप उन पे इल्जम लगाईए न, तुमारे पाप अरजुन में पिने के लिए गया था, पता नहीं है अरजुन ने कैसे मुझे देख लिया, और फिर शुरू हो गया, इज़त, खांदान, वगरा वगरा, बस इसी बात को लेके हमारे भी जगडा शुरू हो गया था, उसके बाद? उसके बाद मैं किसी को बिना बताए हमारे चतरपूर वाले फार्माउस पे चला गया था, पता नहीं मेरे फोन भी कैसे आफ हो गया था, नेक्स डे जब मेरे आँख खुली तब मैंने फोन आउन किया और तब मुझे अरजुन के बारे में पता चला, या फिर तुम दोनों भाईयों में जगडा हस से ज्यादा कर दिया, उसके बाद तुम वापस फार्माउस पर आ गया, हाँ, हो सकता है, लेकिन अगर आपको ऐसा लगता है तो फिर साबित किजी न, नहीं मुझसे और नहीं हो रहा है मैं यहां नहीं रह सकती नहां मैं यहां रह पा रही हूँ नहीं यहां से निकल पा रही हूँ ऐसा लगता है जैसे हर वक्त कोई मेरा पीछा कर रहा है नहीं मैंने सोच लिया है कि अब मैं यहां और नहीं रह सकती मुझे बस यहां से निकलना है कुछ भी कर लो तुम मुझसे नहीं बच सकती प्यूटी बरलल बेच दिया तुम्हें लगता है तुम मुझसे बच कर भाग पाओगे अपने बापा से बहुत प्यार करती हो न तो उनके आरथी पे रोने के लिए तैयार हो जाओ अरजुन के मर्डर का केस दिन बदिन और भी उलचता जा रहा था आखिर उसे किस ने मारा था कुनाल की वज़े से निलिमा ने या फिर शक की वज़े से पल्लवी ने या फिर इन सब के पीछे सुबोध था जो खुले आम अरजुन से नफरत करने का दावा कर रहा था और इस सबसे अलग सुबोध और दिशा की बीच किया चल रहा था क्या दिशा का अर्जुन की मौत से कोई रिष्टा था या फिर ये कहानी ही दूसरी थी सवाल कई थे लेकिन जवाब अब भी नजर नहीं आये थे सर एक बड़ा ब्रेक्थ्रू सामने आए निलीमा के बारे में सर निलीमा के कॉल रिकॉर्ड से पता चला है कि वो फिछले तीन महने से कैसी सुनिल सिंग नाम के बंदे के साथ रिगुलर टच में इतना है नहीं सर दो हफते पहले सुनिल सिंग के बैंक अकांट में दो लाख रूपे ट्रांस्टर भी किये गए गये थे जाला और बारर अर्जुन की अगले दिन से इसका फोन भी सुछटा हुए जिस दिन अर्जुन का मड़र हो वो उस दिन भी लोकेशन से नहीं लेकिन हो सकता है कि यह प्लानिंग हो अपना फोन गर पे शोड़कर गया हो ख़ब्रियों के काम पे लगाओ लेकिन एस सुनिल स इंफेक्ट अर्जुन के बैंक अकाउंट से ही चैट का किराय भी जाता है अब पल्य वी ने जिस केरंग का जिकर किया था उसके बारे कुछ पता चला सर अर्जुन के पिछले 6 मेने के CDR चाहिए उसमें तो को क्रेंट नहीं मिली लगता तो नहीं है कि पल्ली जूट बोली त कैसा कैसे हो सकते सर बिली कान्ती वियर पौलीस इसटेशन से चौंश्टेबल सटीस चौदरी का फुना है वहạnhसने अर्जुन लामा के नाम कीיס ing kaπό praticन कराई यह जाक्ना कि पत्नी है तो आप अरजुन लांबा की पतनी है? जी सर, मेरा नाम किरन मखी जाए मैं दिल्ली में रोहीनी में रहती हूँ अपने मां के साथ और अरजुन के साथ करीब एक साथ से साथ हूँ और अभी हम लोग ने दो महीने पहले ही चुपकर शादी कर लिए सर, अरजुन चाहता था कि वो अपने काम में सेटल हो जाएगा फिर मेरी मां से मेरा हाथ मांग लेगा पर सर, मैं और इंतजार नहीं करना चाहती थी इसलिए हमने डिसाइट किया कि हम शादी के बाद अभी किसी को नहीं बताएंगे पर सर, तीन दिन हो गया और अरजुन से बात नहीं हो पा रहे है आप अरजुन से आखरी बार कब और कहां मिली थी? 12 जुलाई की रात, होटल शाइनिंग मून में हमने साथ में डिनर किया था फिर वहां से मैं दिल्ली वापस आ गए उसके बाद मेरी उससे कोई बात नहीं हो पाए पर सर, आप लोग इतने साइज सवाल क्यों पूछ रहे हैं? 12 जुलाई को अरजुन के फोन पर दिन में आपने कॉल किया था दूसरी तरफ से किसी फीमेल ने फोन उठाया था हाँ, शायद उसकी मा ने फोन उठाया था इसलिए मैंने तुरंद फोन कट कर दिया अरजुन का मढ़ रहो गया अरजुन लांबा काफी बड़ा के लड़ी था एक सवाइक रेली बाफ दिली में एक वाइफ के रंड, प्रूग्रम में एक वाइफ पल्लेवी और इनके लाभा इसके दूसरी सिम के कॉल रिकॉर्ड में प्रूद अरजुन के नंबर है इन से इसके रगलर बात होती रहती है एक फोन में दो सिम रखके लड़को को गुमा रात जुटे वादे का रात तो हो सकता इन लड़कियों में से किसी को अरजुन के जूटका पता चल गया और मार दिया अ मारा है असर बिदय को मारने के लिए आपने अर्जुन की तस्वीर सिंल सिंग को दी और उसे कहा कि अर्जुन पर नाजर रगी ऑर इस काम के लिए सुनिल को तो लाख रपे दे हाँ मैंने सुनील को पैसे दिये थे क्योंकि पिछले छे माइने से अर्जुन मेरे बेटे कुनाल की कस्टडी लेने के पीछे पड़ा हुआ था आप से आपका बेटा चेंज आता इसी डर्ट की वैसे आपने अर्जुन को मरवा दी जी नहीं, मैंने आरजुन को नहीं मरवाया है और मैं सुनील को बच्पन से जानती हूँ इसलिए मैंने सुनील से मदद मागी कि वो आरजुन का पीछा करे और उसके अफेस की फोटो मुझे सेंड करे कोट में अपना केस स्ट्रॉंग बनाने के लिए मुझे अरजुन के खिलाफ सबूट चाहिए थे अगर आप सच कह रहे हैं तो ये बात आपने हमें पहले को नहीं बताई और सुनील सिंग को भाग जाने के लिए को कहा क्योंकि मैं अरजुन के पापामी को अच्छे से जानती हूँ अगर उन्हें ये बात पाता चलती तो ये बात वो मेरे खिलाफ इस्तेमाल करते इसलिए मैंने पहले आपको नहीं बताया स्रम ने शाइनिंग मून होटल के पास वारे सिगनल की सीचिटी फोटेज इस चेक ही पर आजो लाई कि रात के उसमें गजीब बात सामने आई ये देखे सर ये स्कूटर अर्जुन की कार के ठीक पीछे थीन अलग-अलग सिगनल्स पर आकर रोका है यहाँ था कि अर्जुनेट जिस आखरी सिगनल से राइट लिया वो बैक्रोड वाली लेन में जाने के लिए वहाँ पर भी ये स्कूटर उसकी गाड़ी के पीछे आकर रोकी और इसने भी गाड़ी के पीछे-पीछे राइट लिए पर और जिए तुन्स आटी हो गया है सर्फ स्कूटी की डिटल्स निकलवाने की यवे स्कूटर का और रहा है उसका आरजिन के कतल से कोईना पूट आलग जरूरूरू पकपक तरफंट है कि याप जी हँआ मैं रोगया पिछ आप इस गाड़ी का पीछ है तरा इस गाड़ी के पीछ नीठ आनल शाल यह मेरे घर का रास्ता है मैं अपने घर जा रहा था है अन्हुर् जी पिछले तीन ट्रैफिक सिगनल से अप इस गाड़ी के पीछे ए तर्या सिर्फ एक इत्तिफाक है, मुझे कुछ नहीं पता, मैं बस अपनी घर जा रहा हूँ था सर, अब यह मनोहर कहां से बीच में आ गया है, मुझे तो लग रहे है यह वाकि में इत्तिफाक है, वो सकते हैं, क्योंकि अर्जुन को मानने का मौटिव उसके बड़बाई सुबोद, पलवी, किरन, नीलिमा सब के पास है, एक नहीं मनोहर, इनका तो अर्जुन के साथ दूर इस ने फाइल किया था? दिशा कसाना, इसकी वाइफ थी, इस अर्जुन का केरेक्टर को समझ में नहीं आ रहा है, एक तरफ अपने माबब का एक आग्या कारी बेटा, दुसे तरफ इतना रंगील मिंजाजी और अब यह रेप केस, और केस करने वाली कौन? दिशा कसाना, और सर, यह देखिए, इसके बाब का राम क्या है? मनोर कसाना, यह दिशा कसाना के फादर मनोर कसाना, तीन तिन सिग्नल क्राउस करके आरजुन की कार का पीछा कर रहे है, और अब यह कंपनेट, नो कुमार, यह मैज इत्तफाक नहीं हो सकता, सर, यह सिर्फ एक इत्तफाक ह मुझे कुछ नहीं बता, मनोर कसाना और दिशा कसाना, दोनों को ठाने बिलाओ, तुरंट, सर, दिशा तो नहीं आ सकती, क्यों? मनोर जी सच क्या है, यह आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं, तो बहतर यहीं होगा, डिटेल्स आप खुद बता दे, मेरे बीवी के गुदरने के बाद, मैं और मेरे बेटी दिशा, हम दोनों ही एक दूसरे का सहारा थे, हम खुश थे हमारे छोटी सी दुनिया में, ल लेकिन यह अरजुन मेरे बेटी की जिंदगी में ग्रहन बन कर आया, शुरुवात में उसने मेरे बेटी के साथ दोस्ती करके उसे पाने की कोशिश की, लेकिन जब उसका हर एक पैंतरा नाकाम याब रहा तो उसने एक घिनोनी चाल चली, प्लीज, आईए, आईए, आईए अर्जुन, आप तो कहरते हैं आपकी बेहनों को मेंदी लगवानी है पर यहां तो कोई भी नहीं है, आप लीज, दो मिनिट बैठी है, वो आने वाले है, आप कुछ लेंगे, चाले है, नहीं नहीं नहीं, नहीं नहीं नहीं, थांक यू, आम गॉर्ड, जूस चलेगा अट पर यह खोश करके उसमें मेरी बेटी का रेप किया और पिर उसे ब्लैकमिल करनी लगा कि उसके साथ शादी कर ले वरना मेरे बेटी के अशिलील फोटु दो इंटरनेट पिदा अरजुन के दबाओं में आकर उसने शादी भी खर ली थी ये बात मुझे उस दिन पता चली थी मैंने अर्जुन के खिलाब पुलिस कंप्लेंट दाखिल कर दिया पुलिस ने उसे कस्टेडी में ले लिया हम दोनों इस आजसे को भुला कर आगे बढ़ना चाहते थे पर अर्जुन और उसके परिवार वाले हमारे मुश्किलों को बढ़ाने पर तुले वे थे सर उन लोगों ने दिशा के उपर अर्जुन लामबा पर गलत आरोप लगा कर उसकी बदनामी करने के लिए मानहानी का केस कर दिया उनका दावा था कि दिशा ने रेप का जूटा आरोप लगया था सर जबकि अर्जुन ने उससे शादी की थी और फिर अर्जुन के भाई सुबोद में उसे डराना धमकाना शुरू कर दिया हमने इसके खिलाब पुलिस कम्प्रेंट भी किया लेकिन बार बार यही बात आती रहे कि अर्जुन तो उस वक्त शहर में थाई नहीं क्योंकि दिशा को डराने धमकाने का काम सुबोद किया खटा था ताकि अर्जुन के उपर कुछ ना आए और पुलिस भी हमारी बात नहीं मान रही अरे भाई के खिलाब जो तुमने कम्प्रेंट लिखवाई है वो वापस लोगी ये नहीं दिशा इतना डर गई थी कि उसे घर से बाहर भी नहीं जाना था यहां तक ही उसे ने अपना पाराब भी बंद कर दिया वो बार बार उसपर केस वापस लेने के लिए दबाओ डाल ले थी लेकिन दिशा ने मना कर दिया दीशा को ये किस थाबित करना था ताकि वो इस शादी से कानूनी दौर पे बाहर निकल सके अपने बापा से बहुत प्यार करती हो ना तुम उनके आरथी पे रोने के लिए तैयार हो जाओ बापा, बापा मुझे बहुत डर लग रहा है पीटा तुछ इंता मत कर मैं सब ठीक कर दूगा पुली स्टेशन जाके मैं बात करता हूँ ठीक है पापा आप अपना ख्याल रखना हाँ पुली स्टेशन से मुझे पता चला कि एक दिन पहले ही दीशा ने अपनी कंप्लेंट वापस ले ली है दीशा दीशा तुमने कंप्लेंट वापस क्यों ली दीशा अरे दीशा तुम फोम भी नहीं उठा रहे हो कमाल है इतने से वक्त में बहुत कुछ देख लिया था मेरी बच्चे ने पुलिस्टेशन के चक्कर उनके सवाल उनके जवाब तो वोल और अरजुन की धंकिया फिर वो आखरी धंकी उससे तो वो बिल्कुल डर गई थी शायद वो लोग मुझे जान से मार देंगे पिर मैंने उसकी मेसेजिस पढ़े तब मुझे मालुम पड़ा कि उसने मुझे बचाने के लिए इस सबसे दूर जाने के लिए अपनी जानते थी और अपनी बेटी की मौत का बदला लेने के लिए आपने अरजुन को मार दी दीशा के मौत वाले दिन ही मैंने कसम खाई थी कि अरजुन को उसके किये कि सदा मैं खुद दूंगा इसलिए दीशा के मौत के ठिक एक साल बाद बारा जुले को मैंने अरजुन को मारने का प्लान बना लिया मुझे एक साल तक मैंने अर्जुन के बारे में सारी इंफॉर्मिशन ही कठा की मुझे पता था कि रात नौ और एक के बीच में अर्जुन उस बैक रोड से अपने घर जाता है उस वक्त उस रोड पर कोई नहीं होता कोरे बेफकुफ क्या मजा के मैंने अर्जुन को मार दिया उसका फोन तोड़ा और पानी में फेक दिया सर अर्जुन को मारने का मुझे कोई अफसोस नहीं है सबोत के खिलातों मैं एक्शन लें गई और आर्जुन नहीं जापकी बेटी दिशा के साथ किया वो गलत था सरा सर गलत ये सच है कि जिन हालास से आप गुजरें जो तकलीफ आपको ही है उसका एहसास सिर्फ आपको ही हो सकता लेकर मनोहर जी सच ये भी है कि मजरिम को सजा देने का काम कानून का है आपका नहीं कानून को अपने हाथ में लेकर आप भी कानून के मजरिम बन गए मैं उस मनोहर को नहीं छोड़ूंगा उसे पासी दिलवा करी रहूंगा उसने मेरे अरजन को अरजन के खुण के जिम्मेदार मनोहर जीने आप है पापा और सिर्फ आप नहीं मां तुम भी हूं मैं भी हूं जिस दिन हमें अरजन के घटिया हरकतों के बारे में पता चला उ हमने क्या किया उसकी घटिया हरकतों पे परदा डालते रहे अज निलिमा अपनी जगा बिल्कुल ठीक है जो वो कुनाल को हमसे दूर रखना चाहती है बरना बड़ा होकर कुनाल भी अरजन की तरह ही बन जाए मुझे तो समझ में नहीं आता आप दोनों को दीन कैसे आती है मुझे तो सोते जाकते बस दिशा का डरा हुआ चेहरा ही नजर आता है इने के बाद भी कुछ नहीं होता हम अरजन को बचा सकते थे दिशा को भी बचा सकते थे पर हमने कुछ नहीं किया शायद हमारी यही सजा है कि हम इसी गिल्ट में जिंदगी भर जीते रहें कानून को अपने हाथों में लेकर किसी को उसके की अपराद की सजा देना घलत है अपरादी को सजा देने का हक सिर्फ कानून और अदालत का है अरजुन दोशी था उसने दिशा की जिंदगी के साथ खिलवार किया था जिसकी वज़ा से आखर में दिशा ने आत्मत्या कर ली लेकिन मनोहर का अरजुन की हत्या करने का फैसला बिलकुल गलत था अगर समाच के सभी लोग इस तरह खुदी अपरादी को सजा देने लगेंगे तो पूरी दुनिया में आराजकता फैलने में देर नहीं लगे इसलिए जरूरी है कि हम सब रुक कर एक बार अपने आप पर गौर करें ताकि आगे चल कर हम किसी ऐसी विचार धारा का समर्थन ना करें जो ना की सिर्फ गलत है पर जिसके कारण समाज का पतन निश्चित है अब मैं अनूप सोनी आप से विदा लेता हूँ फिर मुलाकात होगी सोमवार रात 11 बजे एक और नए केस के साथ और याद रखिए क्राइम और आप के बीच में सिर्फ इतना फर्क है कि आप कितने सतर्क है सतर्क रहें सुरक्षित रहें जैहिए